Welcome back students. हम लोग पढ़ रहे हैं हिंदी का मौखिक साहित्य, जो कि पेपर है बीए प्रोग्राम के सेकंड सेमेस्टर में। NEP 2020 के अकॉर्डिंग, यानी कि जो नया सिलेबस आया है आपका, अभी पिछले साल से शुरू जो हुआ है, जिसका आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर दे चुके हैं, सेकंड सेमेस्टर दे चुके हैं और अभी थर्ड सेमेस्टर आपने दिसंबर से दिया था। इसके बाद अब चौथा सेमेस्टर जो शामिल हो रहा है जिन बच्चों का, उनका ये सेकंड सेमेस्टर का पेपर है हिंदी का मौखिक साहित्य। तो पिछले साल भी कुछ बच्चों ने पेपर दिया होगा ये वाला सेम NEP 2020 में, और इस बार भी बच्चे देंगे। तो ये पिछले साल से चल रहा है बेटे। तो कटनी के गीत कहे जाते हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं श्रम गीत। पिछले वीडियो में हमने पढ़े थे महिलाओं के श्रम गीत, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे पुरुषों के श्रम गीत। अब श्रम गीत क्या होते हैं? जो कोई भी महिलाएं या पुरुष कुछ परिश्रम करते समय जो गीत गाते हैं, जैसे महिलाएं थी वो चक्की पीसते समय या पानी भरने के टाइम पर जो गाने गा रही थी वो महिलाओं के लोकगीत थे। पुरुषों के लिए लोकगीत होते हैं जो कि उनके फसल काटने के टाइम पर या खेतों में गुड़ाई या फिर कुछ भी ऐसे काम करने के टाइम पर जो गाते हैं उन्हें पुरुषों के श्रम गीत कहा जाता है। तो कटनी के गीत सबसे पहले बताए जाएंगे आपको बेटा आपके सिलेबस में। तो जो कटनी के गीत होते हैं फसलों के काटने पर गाए जाते हैं। जब फसल कटती है तब ये गीत गाए जाते हैं। देहाती जीवन में यानी कि हमारे ग्रामीण जीवन में इन गीतों का बहुत ज्यादा महत्व माना जाता है। ग्रामीण लोग इन्हें अपनी दिनचर्या का यानी कि अपने डेली रूटीन का एक हिस्सा मानते हैं। मौखिक होते हुए भी, अब तक ये मौखिक थे पूरी तरह से, सभी जगह लोग इनको सुन करके गाया करते थे, लेकिन अब धीरे धीरे इनको मुद्रित करने का यानी कि छपवाने की कोशिशें शुरू हो चुकी हैं। और स्त्री पुरुष दोनों को समान रूप से आनंद एवं शैक्षिक करने का कार्य किया। इन गीतों ने स्त्रियों को पुरुषों को समान रूप से शैक्षिक करने का, शिक्षित करने का काम किया है। एक गीत का उदाहरण आपके लिए लिया है, है दौर आया देखो कटनी का, खेतों में फसल है तैयार, मालिक ने हमें जो बुलाया तो फुर्ती से करते स्वीकार। यानी कि ये देखो समय आ गया कटनी का, खेतों में फसल तैयार हो गई है और जब मालिक ने हमें बुलाया तो हम फुर्ती से इस मौके को स्वीकार कर लेते हैं, हम कभी भी मना नहीं करते हैं। यीशु के मिसाल से हम सीखते कैसे करें पूरा ये काम, यानी कि यीशु जो है उनसे हम सीखते हैं कि किसी भी काम को हम कैसे पूरा करें। हर दिन मिलता है ये सम्मान हमें और कटनी का मिलता है इनाम। हमें हर रोज सम्मान मिलता है और साथ में जो हम कटाई करते हैं फसल की उसके लिए भी हमें इनाम मिलता है। तो कटनी लोक गीतों का महत्व संपूर्ण मानव समाज और संस्कृति में अभिन्न है, यानी कि सभी लोगों के लिए एक तरीके से इसका अपना अलग अलग महत्व है और हमेशा रहेगा भी। और कभी सपने की बातों को शब्दों में व्यक्त करने का माध्यम है तो कभी हास्य व्यंग का। जो श्रम कर रहे होते हैं लोग, कभी तो अपने सपने की बातों को बताते हैं गीतों में, कभी हास्य व्यंग्य करते हैं, कई बार भक्ति के गीत भी होते हैं ये, कई बार रोमांटिक सॉन्ग्स होते हैं और कई बार इनमें मोरल एजुकेशन भी वो लोग दे रहे होते हैं। ऐसे गीत भी होते हैं जिनमें नैतिक शिक्षा दी जा रही होती है बेटा। तो श्रमिक जीवन में निरंतर बहने वाला तरल होता है जिसकी महत्ता और प्रभाव को नकारा नहीं जा सकता। ये लोकगीत किसी भी श्रमिक जीवन में लगातार पाए जाते हैं। स्त्रियों का अटूट एवं विशुद्ध पति प्रेम तो बहुत देखने को मिलता है, परंतु पति का स्त्री प्रेम प्राय दुर्लभ पदार्थ है। यानी कि स्त्रियाँ अपने पति को प्रेम करती हैं, ये चीज तो हम लोग बहुत जगह देखते हैं, महिलाएँ गा देती हैं, बता देती हैं, लेकिन पुरुष भी अपनी पत्नी को प्रेम करते हैं, ये चीज देखने के लिए हमारे भारतीय समाज में अब तक बहुत कम मिला करती थी। तो कटनी के गीतों में इस विशुद्ध स्त्री प्रेम की झांकी भी देखने को मिलती है। जैसे कि यह गीत खेतन में लागी कटनिया हो राम, यानी कि खेतों में अब फसल कटनी शुरू हो गई है। माथे का झूमर झला झल झलके खनके कलैया कंगनवा हो राम, यानी कि माथे पर मेरे झूमर यानी कि जो बोरला बोलते हैं, मांग टीका बोलते हैं, वो झलाझल झलके यानी कि चमक रहा है, झिलमिला रहा है। खनके कलैया कंगनवा हो राम, यानी कि मेरी कलाई में कंगन खनक रहा है। मिले जुल के सखिया लाही बंधियाओ, भरे चलो घर की बखरिया हो राम, यानी कि मिलजुल करके ये सारी सारी जो लाही कटी है इसको बाँध करके चलो घर की बखरी में, यानी कि घर के अंदर जो हमारी जगह है वहाँ पर हम इनको भर दे ले जा करके। सासू ननदिया बाट हेरते है सैया की साजी से जरिया हो राम, यानी कि वो कहती हैं कि मेरी सास और ननद मेरी राह देख रही है सैया की साजी से जरिया, और मेरे सैया की, मेरे पति की सेज सजी हुई है। खेतन में लागी कटनिया हो राम, खेतों में यह फसल कटने लगी है। इस गीत में नई दुल्हन अपने हाव भाव को व्यक्त कर रही है, तो वहीं सास ननद के व्यवहार का परिचय भी प्रस्तुत होता है। भाषा सरल सहज रही इसकी। भाषा इनकी बेटा जो लोकगीत होते हैं श्रमजीवों के, बिल्कुल जन सामान्य वाली भाषा होती है और भावों को, विचारों को फलने फूलने का इसमें पूरा अवसर मिलता है। गीतों की भाषा सारगर्भित होती है। दूसरे होते हैं बेटा रोपनी के गीत। जब फसल को रोपा जाता है खेतों में, जैसे धान की फसल रोपी जाती है, तब ये गीत गाए जाते हैं। फसल आधारित भी हो सकते हैं और नहीं भी। इन गीतों में वो फसल की चर्चा भी कर सकते हैं, और वरना जैसे पिछले गीत में था एक नई दुल्हन की बात चल रही थी, इस तरह के गीत भी हो सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि वही दिए जाएं आपको कि भाई उनमें फसल की ही चर्चा हो। कई बार ऐसा भी होता है कि फसल की चर्चा नहीं होती है, रोमांटिक सॉन्ग हो सकती हैं, भजन हो सकते हैं, कोई नैतिक शिक्षा देता हुआ गीत हो सकता है, या कोई हास परिहास भी हो सकता है। तो इन गीतों से रोपाई का कार्य बड़ी सहजता से शीघ्र हो जाता है। आपने बेटा जैसे मैंने पहले भी बताया था, काफी बच्चे होते हैं जो मैथ्स की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, साथ में हल्का सा म्यूजिक चला लेते हैं। तो म्यूजिक जो है हमारी काम की रफ्तार को कई बार बढ़ा देता है, थकान महसूस नहीं होने देता। आपने देखा होगा बहुत से लोग हैं जो कुछ भी काम कर रहे होते हैं तो साथ में वो म्यूजिक चला लेते हैं। तो इन गीतों को आमतौर पर मजदूर वर्ग जो होता है गुनगुनाता रहता है, गुनगुनाए जाते हैं वो लोग और इसकी छाप पास पड़ोस के लोगों पर भी पड़ती रहती है। धान को खेत में रोपते समय जो गीत गाए जाते हैं वो रोपनी के नाम से प्रसिद्ध होते हैं, क्योंकि अपना जो खेत होते हैं, खेतों में जब वो लोग रोपनी कर रहे होते हैं, यानी कि धान की फ़सल को रोप रहे होते हैं, तब वो गीत गा रहे होते हैं, उनको ही रोपनी कहा जाता है। इन गीतों में गृहस्थ जीवन का चित्रण बहुत विशेष रूप से दिखाया जाता है कि गृहस्थी का चित्रण करते हैं वो लोग। रोपनी लोक गीतों में जीवन के विभिन्न रंग, जहाँ अपने मनोभावों को व्यक्त करने के लिए गीतों का माध्यम बनाया जाता है। यानी कि जो रोपनी के गीत होते हैं उनमें जीवन के विभिन्न रंग दिखते हैं हमें और मनोभावों को व्यक्त करने के लिए भी इनको माध्यम बनाया जाता है। एक रोपनी गीत है, मचिया बैठली तुह सासु हो बढ़ई तिनी, कहित त आहो ए सासू जी पनिया के जय तीनों रे के, कैसे तू आहो एक बहुआ पनिया के जयबू, वही के नगरिया ससुर भसुरवा बाए नूरे की। सासू ने कहल की बहुआ मनवो न कैली, चली भैली पानी भरे कुइया नूरे की, घोड़वा चढ़ल राम मुसाफिर एक आवेले, एक वुन आहो ए सांवरी पनिया पियाओ नूरे की। ये एक आधा गीत है आपके लिए कि मचिया बैठली तो सासू हो पढ़ाई थी, तुम यहाँ बैठी हो मड़िया में, कही तो आहो ये सासू जी पनिया के जयती नूरे की, अगर तुम कह दो तो मैं पानी भर लाऊं। जो सास कहती है कि हे बहू तुम पानी के लिए कैसे जाओगी वहां पर उस नगर में, तो जहां पर तुम पानी भरने जाओगी वहां तुम्हारे ससुर और भसुर, भसुर कहते हैं बेटा जेठ के लिए जो पति का बड़ा भाई होता है वहीं पर है, तो तुम पानी कैसे भर के लाओगी। सास ने कहा, लेकिन बहू मानी ही नहीं, चली गई पानी भरने के लिए कुइया के ऊपर, और वहां घोड़े पर चढ़ा हुआ कोई एक मुसाफिर आ रहा था और एक मुन आहो ए सांवरी सांवरी पनिया पियाओ नूरे की, तुम मुझे थोड़ा सा यहाँ पानी पिला दो, ऐसा कहता है वो राहगीर उस दुल्हन से। तो ये एक गीत था, इसका हमने थोड़ा सा हिस्सा लिया है, बड़ा गीत है बेटा ये। अगला गीत है सोहनी के गीत। खेत में व्यर्थ की घास और पौधे जो पैदा हो जाते हैं उन्हें काट कर अलग कर देने को निराना या सोहना कहते हैं। उस वक्त भी गीत गाए जाते हैं। जब खरपतवार हटाई जाती है फसल के बीच में से, उस वक्त भी गीत गाए जाते हैं, उन्हें सोहना कहते हैं या सोहनी के गीत कहते हैं। इस कार्य को करते समय जो गीत गाए जाते हैं वे निरौनी या सोहनी कहलाते हैं। निरौनी मतलब कि खेतों में निराई करना और सोहनी यानी कि सोहना करना। इन्हें निर्वाही के गीत भी कहते हैं। इन गीतों का भी वर्ण विषय वही होता है जो रोपनी के गीतों का होता है, ठीक उसी तरीके से गाए जाते हैं। कहीं बहू का सास द्वारा सताई जाने का विवरण होता है, तो कहीं पति का अपनी पत्नी के आचरण पर शक करके उसकी अग्नि परीक्षा लेने का उल्लेख होता है। इसी तरह के गीत भी होते हैं बेटा। अब सारांश हम देखेंगे। श्रम का भी जीवन और समाज दोनों में ही बहुत महत्व है। परिश्रम का हमारे जीवन में बहुत ज्यादा महत्व है, आप सभी जानते हैं। इसलिए समय के साथ लोक गीतों में श्रम संगीत गीत का भी प्रचलन शुरू हो गया। जैसे जैसे समय बदला, श्रम के साथ भी गीत संगीत जुड़ गया। इन गीतों को कटनी, रोपनी, चरखा, सोहनी इत्यादि वर्गों में विभाजित किया गया। गांव में बेटा जो लोग चरखा काटते हैं वो भी चरखा गीत गाया करते हैं।
इसमें भारतीय प्रदेश में सभी बोलियों और बोलियों में भाषा श्रम संबंधी गीतों का सृजन हुआ। भारत में जितनी भी हमारी प्रदेशों की बोलियाँ हैं, सभी में श्रम गीत पाए जाते हैं। ये गीत विभिन्न अवसरों तथा कार्यों के आधार पर निर्मित किए जाते हैं। अलग अलग मौके के लिए अलग अलग काम के लिए ये गीत तैयार किए जाते हैं और गाए जाते हैं। लोकगीत आज हर क्षेत्र में अपना अहम स्थान रखते हैं। आज लोकगीत हर जगह बहुत अपना इंपॉर्टेंस रखते हैं। अगर हम कोई भी उत्सव करते हैं तो उसमें कुछ हमारी बुज़ुर्ग महिलाएँ गुनगुनाने लगती हैं क्योंकि उनकी नज़र में एक प्रथा है। आज कोई भी उत्सव होता है तो आपने देखा होगा बेटा आसपास की कुछ बुज़ुर्ग महिलाएँ होती हैं, वो बैठकर कुछ गुनगुनाना शुरू कर देती हैं क्योंकि उनकी नज़र में शुभ है, मंगल गान कहा जाता है इनको, ये प्रथा होती है। किंतु लोकगीतों का प्रभाव इस बात से स्पष्ट हो जाता है कि कोई भी उत्सव अपने आप में गीतों का समूह होता है। हमारे भारतीय जो एक परंपराएँ हैं उनमें हर जो भी उत्सव है, चाहे वो किसी के जन्म का हो, चाहे शादी का हो, हर जगह गीत संगीत का माहौल होता है, जिसमें परंपरा और सभ्यता के बीच संस्कार रूप में लोकगीत हमारे सामने नाना रूप में आते हैं। इसमें हमारे सामने ट्रेडिशनली जो लोकगीत होते हैं वो आते रहते हैं। अतः लोकगीत जनमानस के हृदय की तरंगे हैं, जिनके बिना आनंदमय जीवन की कल्पना करना असंभव है। यानी कि लोकगीत जो है वो हमारी जो आम लोग हैं, हमारे मन की तरंगे हैं, इनके बगैर आनंदमय जीवन की कल्पना कठिन है, यानी कि हम खुशी का जीवन नहीं बिता सकते। तो इसमें से आपके जो प्रश्न बनेंगे बेटा, इनको मैं अगले वीडियो में सभी के सभी क्वेश्चन आपके इस पूरे के पूरे चैप्टर के एक, एक जो है एक आपका बनाएँगे वीडियो, उसमें सारे के सारे शेयर करेंगे। यहाँ मैं आपको केवल क्वेश्चंस बता रही हूँ और थोड़ा सा हिंट दूँगी बस बेटा। श्रम गीत किसे कहते हैं, इसमें से आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, श्रम गीत किसे कहा जाता है? जब लोग श्रम करते समय गीत गाते हैं, गीतों का सहारा लेते हैं, उन्हें श्रम गीत कहा जाता है। इनका उद्भव और विकास पर प्रकाश डालिए। ये हम लोग अगले वीडियो एक अलग से जो वीडियो बनाऊँगी क्वेश्चन आंसर्स का, उसमें मैं चर्चा करूँगी। इस तरह के प्रश्न बेटा आपके प्रश्न जो है पेपर में आ सकते होते हैं। अगला मैंने लिखा है श्रम गीतों के प्रकारों पर प्रकाश डालिए। आप यहाँ हमने कर लिया है, लेकिन इनको मैं अलग से एक वीडियो बना दूँगी, उसमें हम चर्चा कर लेंगे बेटा। और लिया मैंने श्रम गीतों का महत्व बताइए। अगला प्रश्न मैंने लिया है हिंदी प्रदेश के श्रम गीतों के सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। इसके बाद मैंने प्रश्न लिया है कटनी गीत किसे कहते हैं और कटनी के उद्भव और विकास पर प्रकाश डालिए। ये सारे के सारे प्रश्न बेटा मैंने लिए हैं। साथ में कटनी गीतों का महत्व बताइए, रोपनी के गीतों से क्या अभिप्राय है और रोपनी के सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। ये सारे के सारे प्रश्न बेटा और रोपनी गीतों का महत्व बताइए। सारे के सारे प्रश्न बेटा मैंने आपके लिए लिए हैं। इनको मैं एक अलग से वीडियो जो बनाऊँगी क्वेश्चंस का, उसमें सभी को इंक्लूड करके इनके आंसर कैसे लिखे जाएँ वो मैं आपको समझा दूँगी। तब तक आप बेटा सारे के सारे ये वीडियो देखते रहिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। आपकी परीक्षाओं के लिए बेटा ढेर सारी शुभकामनाएँ। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।